गुलाबी निखार किन किन को पसंद है? ऑफ कोर्स हर लड़की को गुलाबी निखार पसंद है। हर कोई चाहता है कि उसके गाल पिंकिश पिंकिश बन जाए, उसकी स्किन पे एक शाइन हो, पिंकिश शाइन हो। तो आज के सिंपल से तीन से चार स्टेप फॉलो करके आप अपनी स्किन को बेबी सॉफ्ट बना सकते हैं। आप अपनी स्किन को एक प्यारा सा पिंकिश टिंट दे सकते हैं, एक प्यारी सी स्किन आप पा सकते हैं। मैंने महसूस किया है कि मेरी खुद की स्किन पे जब पिंपल निकलते हैं ना, चाहे मैं उनको फोड़ूं या ना फोड़ूं, लेकिन उनका जो दाग है ना वो पाँच या छः महीने से पहले छूटता नहीं है। अगर आपकी स्किन पे भी कुछ इस तरीके के दाग बन चुके हैं, बनना शुरू हुए हैं, तो इन दागों को साफ़ करने के लिए आपका जो कॉम्प्लेक्शन, जो आपका स्किन कलर डल हो चुका है किसी भी वजह से, उसको और ज़्यादा गोरा बनाने के लिए, उसको इन्हेंस करने के लिए, उस पर ग्लो लेके आने के लिए आज आप सिंपल से ये स्टेप फॉलो ज़रूर करके देखिएगा और आप पंद्रह दिन के बाद अपनी स्किन को चेक कीजिएगा, ज़रूर आपको डेफिनेटली रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। तो आज का स्किन केयर हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्क्रब के साथ। स्क्रब बनाने के लिए आपको यहाँ पे देसी घी का यूज करना है। ऑफकोर्स गाय का हो सकता है, भैंस का होता है, क्योंकि बहुत अच्छे से हमारे जो टिश्यूज हैं उनको रिपेयर करता है, ईजिली स्किन के पोर के अंदर चला जाता है, हमारी स्किन को हाइड्रेट दे करता है और स्पेशली पिंकिश ग्लो लाने में आपकी स्किन के ऊपर आपकी काफ़ी मदद करता है। ड्राई स्किन है, ऑयली स्किन है, जैसी भी स्किन है, आप इस स्क्रब को यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसके अंदर थोड़ा सा ही नमक डालना है, यानी चुटकी भर के इसके अंदर नमक डाल देना है। नमक आपकी स्किन को प्योरीफाई करेगा। जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि अगर आपकी स्किन पे दाग धब्बे हैं, पिंपल हैं, उनको ठीक करने में किसी भी तरीके का अगर इन्फेक्शन स्किन के ऊपर है, उसको क्योर करने के लिए नमक आपकी बहुत ज़्यादा मदद करता है। प्रॉपरली तरीके से क्लीन कर देता है आपकी स्किन को, सारी गंदगी बाहर निकाल देता है। उसके बाद आपको थोड़ा सा हनी लेना है, यानी आधा चम्मच के करीब हम यहाँ पे हनी का यूज करेंगे, क्योंकि हनी बेस्ट मॉइस्चर है, हनी नमी लेके आता है, हनी रिंग आपके रिंकल्स को हटाने में आपकी मदद करता है। तीनों को अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे, आपका एक स्क्रब बन के यहाँ पे तैयार हो जाएगा। इस स्क्रब को आपको अपने फेस पे अच्छे से मसाज देनी है। माना कि ये काफ़ी ऑयली है, लेकिन जैसे आप इसके साथ अपनी स्किन पे मसाज करेंगे ना, तो इसको जब आप करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे, पाँच या छः मिनट के लिए मसाज करनी है, तो आप देखेंगे कि एक हल्की सी काली काली सी परत निकल के आपके हाथों में आ गई है। यानी जितनी भी डेड स्किन है, जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, वो सारे हल्के हल्के हाथों से मसाज करने के बाद वो रिमूव होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि जो ये आपका स्क्रब है ये अच्छे से आपकी स्किन अपने आप अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगी और अच्छा सा एक प्यारा सा ग्लो आपके फेस पे छोड़ के जाएगी। ओके, तो ये आपको करना है पाँच या छः मिनट के लिए इसकी मसाज देनी है। इसकी मसाज देने के बाद आप फेस वॉश ज़रूर करेंगे, क्योंकि काफ़ी ऑयली है, घी का यूज किया है, तो उसको निकालने के लिए ऐसे अच्छे से पोर को क्लीन करने के लिए हम यहाँ पे फेस वॉश का यूज ज़रूर करेंगे। आगे बढ़ने से पहले नेक्स्ट दो स्टेप और बताने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप फेशियल के शौकीन हैं, अगर आपको इंस्टेंटली कहीं पे जाना पड़ता है और आप फेशियल ढूंढ रहे हैं आपके बजट में, आप यहाँ पे mamaearth का उबटन फेशियल किट यूज कर सकते हैं जो आपके बजट में है। टोटली सिक्स स्टेप आपको यहाँ पे मिलते हैं, जिसमें आपका क्लिनजिंग मिल्क होता है, क्रीम होता है, पैक होता है, जेल होता है। तो ये बहुत अच्छा एक फेशियल है आपके बजट में। मैं शायद पहले भी इसके बारे में आप लोगों को बता चुकी हूँ। मैं इस फेशियल को पहले वाली जो मेरे पास पैकेजिंग थी उसको टोटली ख़त्म कर चुकी हूँ। इस पैकेजिंग से आप दो बार फेशियल कर सकते हैं, एक पर्सन मतलब कि दो बार आपकी ये फेशियल किट चल पड़ेगी। mamaearth के सारे प्रोडक्ट, जैसे कि मैं हर वीडियो में आप लोगों को बोलती हूँ कि केमिकल फ्री होते हैं, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड होते हैं, आपकी स्किन के लिए काफ़ी फ्रेंडली होते हैं, कोई आ, इनके अंदर हार्मफुल केमिकल नहीं होता है। अगर आप इसको लेना चाहते हैं ना तो इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक्स्ट्रा ट्वेंटी परसेंट ऑफ चाहते हैं तो मेरा कूपन कोड आप यूज कर सकते हैं जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। mamaearth के सारे प्रोडक्ट आप किसी भी ऐप से खरीद सकते हैं। इनकी खुद ही की भी ऐप है mamaearth, उसको डाउनलोड करके वहाँ से भी आप एक्स्ट्रा ट्वेंटी परसेंट ऑफ पा सकते हैं। इंडियन ब्रांड है, ऑफकोर्स हमें इंडियन ब्रांड को सपोर्ट करना चाहिए। जब भी आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो mamaearth उसके बदले एक पेड़ लगाती है। तो या आप इस फेशियल को कर सकते हैं, ये अच्छे से आपकी स्किन को बिल्कुल साफ़ करेगा। अब जैसे गर्मियाँ हैं, गर्मियों में अगर टैन आ चुका है तो बहुत अच्छे से आपके टैन को हटाने के लिए बहुत बेहतरीन तरीके से आपके फेस पे काम करेगा। तो यार डेफिनेटली इसका आप यूज कर सकते हैं। और जब भी प्रोडक्ट खरीदते हैं mamaearth उसके बदले एक पेड़ लगाती है जो ऑफकोर्स हमारे एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो या इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैं तो पक्का सेकंड टाइम फिर इसको करने वाली हूँ क्योंकि बहुत अच्छा एक glow देके जाता है। अच्छा, हमने स्क्रब कर लिया था, उसके बाद आपको बनाना है आपकी एक क्रीम बोल सकते हैं इसको, एक पैक बोल सकते हैं आप। इसे बनाने के लिए आपको एलोवेरा जेल, चाहे वो फ्रेश है वो पैकिंग वाला है, बेस तैयार होगा एलोवेरा के साथ, क्योंकि एलोवेरा से एक क्रीमी कंसिस्टेंसी आ जाएगी, आसानी से आप इसको मिक्स कर पाएंगे। उसके बाद आपको इसके अंदर आधा चम्मच पाउडर डाल देना है। जिस पाउडर का मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ ये है बीट रूट पाउडर। ये बीट रूट पाउडर आपकी पिगमेंटेशन को हटाने के लिए, क्योंकि इसके अंदर है ना ऑरेंज से भी ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स, ज़्यादा मल्टी विटामिन्स होते हैं। इसके अंदर विटामिन सी काफ़ी प्रचुर मात्रा में होता है, जो ऑफकोर्स बढ़ती उम्र को रोकने में मदद करता है। और जितना बढ़ती उम्र में बीट रूट का या फिर ऑरेंज का यूज करते हैं तो आपकी उम्र का पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपकी जो स्किन है वो उस पर कभी झुर्रियाँ नहीं आएंगी, वो कभी मुरझाएगी नहीं। तो आप चाहें तो बीट रूट है अगर आपके पास, उसका जूस निकाल के एक दो चम्मच इसमें डाल लीजिए। अगर मेरी तरह आपके पास नहीं है तो आप पाउडर खरीद सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, Amazon पे बड़े आराम से आपको ये मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको ये आधा चम्मच एक चम्मच डाल देना है और आपका एक पैक, एक क्रीम बन के तैयार हो जाएगी। अब आपको इसके साथ अपने फेस पे मसाज करना है। हमने स्क्रब किया, स्क्रब करने के बाद हमने फेस वॉश किया, फेस वॉश करने के बाद ये वाला स्टेप कंपलसरी है। ये क्रीम लेनी है आपको, ये पैक लेना है आपको।
पहले हम थोड़ी सी मसाज करेंगे ताकि ये स्किन फ्रेंडली हो जाए, ताकि स्किन इसको समझ पाए कि आखिर हम उस पर लगा क्या रहे हैं। तो मसाज करेंगे, पोर के अंदर जाएगा, जो टिश्यूज हैं, जो ड्राइनेस है उसको रिपेयर करेगा और जो ग्लो आपका जा चुका है उसको इन्हेंस करने में मदद करेगा। और इसे, इसकी एक मोटी सी लेयर लगा के आपको बैठ जाना है। आ, मतलब कि एक घंटे तक तो एटलीस्ट आप इसको रखेंगे और उसके बाद हल्के गुनगुने पानी के साथ आप इसको साफ़ कर देंगे। अगर आप चाहें, अगर आप कंफर्ट है तो इसका यूज आप रात के टाइम पे भी कर सकते हैं। पूरी रात भर आप इसको लगा के रखिए, सुबह उठ के आप इसको गुनगुने पानी की तरह के साथ वॉश कर सकते हैं, मतलब एज ए नाइट क्रीम, या फिर दिन में लगाना चाहते हैं तो एज ए पैक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज के अंदर सात दिन के लिए और सात दिन लगातार आप इसे यूज करके देखिए। जो फर्स्ट वाला स्टेप है वो भी आपको लगातार सात दिन करना है, ये वाला स्टेप है ये भी सात दिन करना है। फिर आप मिरर उठाइए और अपने चेहरे को देखिए और मैं यकीन के साथ बोल सकती हूँ कि ये बहुत कंफर्टेबल होगा आपकी स्किन के लिए और बहुत अमेजिंग ग्लो देके जाएगा। क्या आपको लगता है कि सिर्फ स्किन पे लगाने से ही काम चल जाएगा? मैं आपको जाते जाते ये भी बोलूँगी, अगर आप बीट रूट जूस को पीना शुरू कर देंगे ना तो आपका जो पिंकिश ग्लो है ना वो कहीं जाने वाला नहीं है, वो फिक्स आपकी स्किन पे हो जाएगा। तो बीट रूट जूस पीना है, पैक लगाना है, स्क्रब करना है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं फेशियल किट लेने में, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत सारा पानी पिएँ, खुश रहें, खुश रखें, बाय।